अच्छी बात यह है कि भारत आज सशक्त है और चीन हमें आखे दिखाने से पहले कई दफा सोचता है पर 2023 की अगली चुनोती दरसल वोक इन प्रोग्रेस है पाकिस्तान और पाकिस्तान प्रायुजित आतंक भारतिय सेना ने आतंकियों का सफाया इस हद तक किया कि अब वो कॉंट्राक्ट किलर की तरह रह गया है लेकिन टार्गेट किलिंग को भी अब टार्गेट करके समाप्त करने का समय है और हम इससे बुस्टर डोज की रूप में प्रियोग करेंगे जिससे कि आपका जो अपर रेस्परेटरी ट्रैक्ट में जितना भी इंफेक्शन से अपर लेवल पर ही वो कंट्रोल कर लेगी लोवर रेस्परेटरी ट्रैक्ट को उसमें इन्वाल होने नहीं देगी मोस्टली कोबिड में लोगों में क्या होता है कि जो लंग्स में इंफेक्शन फैलने के बाद ही सीविरेटी ज़ादा होती, सांस लेने में दिक्कत होना, आक्सिजन लेबल कम होने लगना, इस तरह कि जो परिशानिया है उससे पहले जो है नेजल वैक्सिन जो अपर रेस्प वैक्सिनेशन का जो कवरेज है बहुत ही अच्छा है, जिससे है कि हो भी रहा है लोगों में तो लेकिन सिवियरिटी नहीं हो रही है, उतना संक्रामक नहीं हो रहा है रोग, हो रहा है लिए सेल्फ इम्मूनिटी और वैक्सिन के एंटिवोडी डवलप हो जाने के कारण ल होगा लोगों में, लेकिन ओमीकृन से ज़ाधा सिवियर है, लेकिन हमारे देश में जीपिल की वैक्सिनेशन का कवरेज इतना अच्छा है कि इसके कारण हम लोग बहुत बचावा होगा और इसके कारण ज़्यादा मॉटलिटी और ज़्यादा लोगों के चांसे नहीं है टागिट किलिंग के साथ पार्ट टाइम आतंकी कश्मीर की नई समस्या बन गए टागिट किलिंग मुझे लगता है पाकिस्तान बखला गया है पाकिस्तान को लग रहा है कि जिस तरीके से अब्रोगेशन अपार्टिकल 370 हुआ 35 ए हुआ कि भारत और स्पेशली कश्मीर के अंदर एक तरीके हिंसा पैलेगी वो हिंसा नहीं पैली वह उसको आस्चरे होगा हुआ कि यह इतना सब कुछ केने के बाद किश्मीर के अंदर जिस प्रकार से टूरिजम हुआ है जिस प्रकार से लोग खुले आम महाँ पर चल रहे है सरकार ने कश्मीरी पंडितों को घाटी में वापस बसाने की जो मोहिम शुरू की थी उसे 2022 में तगड़ा जटका लगा एक के बाद एक आतंकी गदिविधियों ने कश्मीरी पंडितों का भरोसा और होसला दोनों डिगा थी प्लीज को चौढ़ कर तक अपनी जान के लिए तडबते रहेंगे कि बार अपनी गौहार लगाते रहेंगे और किसको बोले हम कैसे बोल ऐसे समझाएं कौन सी लांक्वेज हैं इंगलिश हएं हिंगल ने को अपनी दोहरी मीती को छोड़ने को तयार नी डबल स्रांडर्स को छोड़िए प्लीज हमारी जानों के ओपर डबल स्रांडर्स ये गेम मत खेले 2022 में कश्मीर में हुए हमलों में पाकिस्तान ने हाइब्रिड आतंकियों का इस्तमाल किया जिने पहचान पाना और पकड़ पाना पड़ी चुनों अपना हदिया डाल दे हाथ उबर कर लो और बाहर आ जाओ मकसद टागेट किलिंग का एक ही होता है कि जो कश्मीरी हिंदू है वो वहाँ पे आकर के ना बसे कोई भी अगर सोचता है कि आकर के कश्मीर के अंदर बस सकता है वो ना आए यही उसका मकसद है